नेचर लवर्स, आज हम आपको Raat ki Rani के बारे में बताएंगे, जिसका common name night queen, queen of the night, night jasmine, night blooming jasmine और नाइट ब्लूमिंग सेस्ट्रम या Raat ki Rani और Lady of the night भी कहते हैं। इसे हिंदी में Raat ki Rani कहते हैं। ये प्लांट आप कटिंग से भी लगा सकते हैं और इस पर फ्लावर आते हैं, उसके बाद बीज आते हैं तो उन बीजों से भी लगा सकते हैं, क्योंकि जो फ्लावर का जो आने के बाद फ्रूट बनता है तो उसमें एक फ्रूट में तीन चार बीज होते हैं, तो उनसे आप इसे जर्मिनेट कर सकते हैं। इसका बॉटनिकल नेम Cestrum nocturnum है, जो सोलानेसी फैमिली को बिलोंग करता है। तो इसमें आप देख रहे हैं बहुत सारी बर्ड्स आ रही हैं। अभी इसमें बर्ड्स आनी शुरू हो गई हैं, तो बहुत सारी बर्ड्स आई हुई हैं और इसके बाद इसमें फ्लावर आएंगे। तो आप देख रहे हैं तो बहुत सारी बर्ड्स हैं, देखिए ये बर्ड से लदा हुआ है बिल्कुल। तो इसमें जब फ्लावर आते हैं तो उसमें बहुत खुशबू आती है। तो ऐसा कहा जाता है, if you have this plant you certainly would not need the air freshener, क्योंकि जब इसमें खुशबू आती है फ्लावर में तो इतनी खुशबू होती है कि तीन सौ से चार सौ फीट तक खुशबू जाती है। ये आप देख रहे हैं, हम आपको दिखा रहे हैं, ये रात को हमने शूट किया है तो रात को इसमें खुशबू आ रही है, ये आप देख रहे हैं। तो रात में बहुत ही ज़्यादा खुशबू होती है, जब छः सात बजते हैं उससे ज़्यादा टाइम होने लगता है, सात आठ बजते, जैसे रात का समय बढ़ता जाता है इसमें खुशबू बढ़ती चली जाती है और जैसे जैसे दिन आता जाता है, दिन निकलता जाता है, खुशबू कम होने लग जाती है। All Cestrum plant flowered the same time. अगर आसपास में भी किसी ने प्लांट लगाए हैं तो जब आपके प्लांट पे फ्लावर आएंगे तो वहाँ भी उसी समय फ्लावर आएंगे, सारे प्लांट एक ही साथ फ्लावर देंगे। ये इंसेक्ट रिपेलेंट भी है, क्योंकि इसमें रात को जब मच्छर वगैरह आते हैं तो मॉथ्स और बैट्स भी आती हैं जो मच्छरों को खा जाती हैं, और इसकी पत्तियों में ऐसे गुण होते हैं कि उन्हें पीस करके इधर उधर डाल देंगे तो मॉस्किटो नहीं आएंगे। Like other flowering plants, jasmine also produce a flowering flower inducing hormone, florigen, flower generating hormone in its leaves. When exposed to bright sunlight, it migrates from the leaves to flowering shoots. During the day, it accumulates in the flowering shoots of the jasmine plant and induces flowering during the night. इसको इसीलिए कहते हैं कि रात में Raat ki Rani क्यों हंसती है, क्योंकि जो फ्लोरिजिन हार्मोन तैयार होता है पत्तियों में वो फ्लावरिंग शूट्स में चला जाता है और रात को फ्लावर खिलने लग जाते हैं और ये हंसने लग जाती है।
तो ये आप देख रहे हैं कितने सारे फ्लावर इसमें आए हुए हैं और ये सभी खुशबू देते हैं। इसके विपरीत दूसरा प्लांट है जिसको हम बोलते हैं दिन का राजा। तो उसमें दिन में फ्लावर खिलते हैं और दिन में ही खुशबू होती है। आयुर्वेद में Raat ki Rani का प्रयोग इस तरह किया जाता है, अगर चोट लग जाती है तो चोट पर इसकी पत्तियों को पीस के लगा देते हैं तो उससे चोट ठीक हो जाती है और उसमें स्वेलिंग भी नहीं आती, दर्द ख़त्म हो जाता है, त्वचा की समस्या ख़त्म हो जाती है, मसूड़े की सूजन ख़त्म हो जाती है, नपुंसकता आदि में भी इसका प्रयोग किया जाता है। Raat ki Rani का तेल अगर कील मुहासे और धब्बों पे लगाया जाए तो चेहरा साफ, सुंदर और अच्छा दिखने लगता है। Raat ki Rani का इत्र डर, दुख और निराशा के भाव को दूर करता है, आत्मविश्वास, आशा और उत्साह को बढ़ाता है। तो ये बहुत ही अच्छा प्लांट है। मुंह के छाले अगर किसी के हैं तो इसकी पत्ती लेकर के उसको मुंह में चबाएं और छालों पर उसके रस को लगाते रहें। दिन में दो तीन बार करने से मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। तो इसलिए इसको आप घर में लगाएं और दूसरों को बढ़ावा दें ताकि दूसरे लोग भी इसे लगाएं। इसकी खुशबू 300 से 400 फीट दूर तक जाती है, 500 फीट तक दूर तक भी चली जाती है। और ये बात गलत है कि Raat ki Rani के पास सांप आ जाते हैं। लोग बात कहते हैं कि Raat ki Rani लगाते हैं तो उसमें सांप आ जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर वहाँ कूड़ा कचरा होगा तो उसमें सांप आ सकता है, वरना तो अगर वहाँ से साफ़ सफाई रखेंगे तो सांप कभी नहीं आता है। तो ये वीडियो हमने दिखाई है, अगर आपको अच्छी लगी तो इसको शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.